अररिया के गोढ़ी चौक के निकट एन एच के किनारे बंजारों का एक छोटा सा समूह रह रहा है। ये लोग बांस और प्लास्टिक की बनी झोंपड़ियों में रहते हैं और ठंड में भी जमीन पर सोने को मजबूर हैं। मध्य प्रदेश के भोपाल, देवास और अन्य जिलों से आए ये बंजारे ड्राम बेचने का काम करते हैं। ये लोग ड्रामों को मोटरसाइकिल या तीन पहिया वाहन में लाद कर अररिया के दूर दराज इलाकों में बेचते हैं। देवास जिले के मनोहर भटोला ने बताया कि वह 10 सालों से घूम घूम कर ड्राम बेच रही हैं। वे लोग हर वर्ष आठ महीने बिहार या देश के किसी और कोने में जाकर ये कारोबार करते हैं। उन्होंने बताया कि बरसात के दिनों में मैदानों में पानी जमा होता है, इसलिए वे बरसात के मौसम में अपने गांव लौट जाते हैं। करीब दो दर्जन परिवार अररिया के एन एच के निकट मैदान में रह रही हैं, लेकिन एक भी बच्चा स्कूल नहीं जाता। मनोहर ने कहा कि एक जगह से दूसरी जगह जाते रहने से उनके बच्चे पढ़ नहीं पाते हैं।
आप लोग कहाँ से आए हैं?
एमपी मध्य प्रदेश के हैं, देवास ज़िले के।
अच्छा, कितने सालों से आ रहे हैं आप लोग?
ये हम पाँच छः साल से आ रहे हैं यहाँ पे सर।
अच्छा, तो यहाँ पर आप लोग क्या करते हैं?
ड्रम बेचते हैं प्लास्टिक वाले, गांव-गांव जाते फेरी लगा के ड्रम बेचते हैं।
तो ठीक ठाक इनकम हो जाता है?
हाँ हो जाता है, गुजारा हो जाता है भैया उसमें।
तो आ, आप लोगों का जो सरकार के द्वारा बहुत सारा योजना चलता है, किसी योजना का लाभ मिलता है?
अब अभी तक तो नहीं मिला है सर कोई है।
कागज उगज है बना हुआ?
हाँ बना हुआ है सर।
अच्छा, आप लोग का जो है पीने के लिए जो है चापाकल अपना करवाते
अपना अपना गड़वाते हैं। अब दूसरे का चापाकल में जो बाहर फील्ड में रहते हैं, दूसरे का अगर यूज करने दिया नहीं दिया, इसलिए थोड़ा परिवार ज़्यादा बीस पच्चीस परिवार रहते हैं हम, तो अब खुद का चापाकल खुद बना पड़ता है।
आपके यहाँ जितने भी लोग हैं सब देवास जिला के ही रहने वाले हैं।
पूरे देवास ज़िले के हैं, दूरी दूरी में कोई पचास किलोमीटर, कोई देवास का है, कोई सगुने विक्रमपुर का है, कोई भोपाल का है, कोई खंडवा का है, ऐसे है।
आप लोग ये बिजनेस कब से कर रहे हैं?
ये कर बिजनेस दस साल से कर रहे हैं सर।
और आपके जो मतलब फादर थे या आपके दादाजी थे वो लोग क्या करते थे?
वो पत्थर बनाते थे, पत्थर जो होता है सिल पत्थर बनाते थे, जो मिर्ची बांटने वाला बनता है
अच्छा अच्छा। शिलापट
वो बनाते थे। तो उसमें अभी क्या है, वो जब सब मिक्सर वगैरह चल रहा है, उसके बाद में वो बंद हो गया, तो ये दूसरा आइटम बेचना चालू करे जिसमें अपनी रोजी रोटी मिल जाए। अभी ड्रम बिक रहा है तो ड्रम बेच रहे हैं, चटाई भी बेच लेते हैं, टब तगारी भी बेच लेते हैं।
या इसी महीने आते ठंड में आते हैं?
हाँ ये नहीं, पर आठ महीना बिजनेस करते हैं, बारिश में चले जाते हैं अपने घर पे।
बारिश में रहने का जगह नहीं मिलता ना, फ़ील्ड वील्ड में सब पानी इधर हो जाता है, तो बारिश में गांव चले जाते, चार महीना आठ महीना बिजनेस करने को आता है।
जी जी। अच्छा, आप लोग जो सोते हैं तो ज़मीन पे ही सोते हैं?
हाँ, ज़मीन पे ही सोते हैं।
यहाँ तो सांप उप का डर होता होगा।
अब रह रहे हैं सर, क्या करो, अब मजबूरी है तो रहना पड़ रहा है। अब अपने पास खेती बाड़ी कुछ है नहीं सर, तो ये बिजनेस करते हैं ड्रम का गांव गांव जाके।
आप लोगों में जी जी।
अब उधर एमपी मत पर उधर बेच लिए, अब उधर बिकता नहीं, चार पाँच साल से तो उधर ही एमपी यूपी उधर ही बेच रहे थे। अब इधर बिहार आ गए, इधर बिक रहा है तो बेच रहे हैं sir.
UNESCO institute of life long learning के आधिकारिक वेबसाइट में दिए गए आंकड़ों के अनुसार भारत में बंजारों की संख्या 6 करोड़ के आसपास है, यानी देश की कुल आबादी का 8 प्रतिशत है। चौदह वर्षीय दीपक और 19 वर्षीय बबलू भी ड्राम बेचने का काम करते हैं। दोनों निरीक्षण हैं। उन्होंने कहा कि पढ़ने का मन तो है, पर स्कूल जाएंगे तो ड्राम कौन बेचेगा।
कितना उम्र होगा आपका?
चौदह साल।
चौदह साल। दीपक, आप क्या करते हैं?
ड्राम बेचते हैं।
ड्रम बेचते हैं। पढ़ाई वढ़ाई किए हैं?
नहीं किए।
तो जैसे कुछ लिखा हुआ सब पढ़ने आता है?
समझ जाते कम कम, इतना नहीं समझते।
अच्छा, जैसे कोई छोटा किताब दे दिया जाए तो पढ़ लीजिएगा?
नहीं।
अच्छा, मतलब पढ़ाई कुछ भी नहीं किए हैं?
नहीं, कुछ भी नहीं।
तो पढ़ने का मन है?
पढ़ने का मन है तो ड्राम कौन बेचेंगे, हम पढ़ेंगे तो।
हम बता रहे हैं, मतलब कि रोजगार की वजह से आप जो है पढ़ाई लिखाई नहीं कर पा रहे।
नहीं करते।
ड्राम बेचेंगे तो फिर पढ़ेंगे तो।
खाएंगे, ड्राम बेचेंगे, खाएंगे, पढ़ाई करेंगे तो क्या करेंगे।
आप जो हैं, कितना उम्र हो गया आपका?
उन्नीस साल उम्र हो गई।
उन्नीस साल हो गया। तो आप कितना तक पढ़ाई किए हैं?
मतलब स्कूल में गए ही नहीं कभी।
स्कूल में नहीं गए, कोई बात नहीं है।
नहीं।
तो पढ़ाई कुछ तो जानते होंगे,
हाँ, थोड़ा बहुत जानते हैं, जानकारी रखते थोड़ा बहुत, ऐसा नहीं जानते ले।
तो वो किससे सीखे, किससे सीखे?
हिसाब करने से ही सीख गए सब, मतलब डिब्बा बेचते बेचते ही।
अच्छा अच्छा, मतलब लिखने थोड़ा बहुत आता है,
हाँ, खुद का नाम आता, दूसरे का नहीं आता।
दूसरे का नहीं आता है। ठीक है, तो आगे कोई पढ़ाई वढ़ाई का इच्छा नहीं है?
नहीं नहीं,
आगे यही करना है।
बस यही करना है।
आप कहाँ से आए हैं?
एमपी के ये मध्य प्रदेश खरगोन ज़िले से है।
कौन जिला?
खरगोन ज़िला।
खरगोन जिला। और पंचायत या घर?
घर तो गांव है, गोगावा नाथबेड़ी पे है।
समाज से कटकर हाशिए पर रहने वाले इस समुदाय की महिलाएं भी जीवन यापन में कई प्रकार की चुनौतियों का सामना करती हैं। रुबाई एक गृहिणी है जो भोपाल से 100 किलोमीटर दूर खाते गांव से बिहार आई हैं। वे अक्सर घर का खाना बनाकर सुबह सवेरे ड्राम बेचने पैदल कई कई किलोमीटर चलती हैं।
आप लोग यहाँ पर क्या करते हैं?
ड्राम बेचते और क्या करते।
तो आप भी जाती हैं बेचने के लिए?
जाते कभी सभी।
जब कुछ नहीं धंधा है तो करना पड़ता है ना, राशन पानी तो कुछ देते नहीं सरकार।
अच्छा, तो आप लोग आप लोग जो है बाइक से अपना जाते हैं बेचने के लिए?
जिसका हाँ। भैया लोग जाते हैं, कभी पैदल निकल जाते हैं एक दो ड्राम उठा के।
अच्छा
सौ पचास रुपये मिल जाते और क्या।
अच्छा, आप लोग मतलब ये मदद करते हैं और
अब मदद तो करना पड़ेगा पेट के लिए।
जी जी जी। और खाना खुद ही बनाते हैं?
खुद ही बनाना पड़ेगा तो कौन देगा।
हाँ बिल्कुल, नहीं नहीं, मेरे कहने का मतलब है जैसे खाना वाना बना के तब निकलते
फिर निकलते खा कभी खाना बनाते नहीं तो चाय पी के ही निकल जाते।
तो फिर भूख लगता है तब क्या करते हैं?
तो लगता तो नाश्ता पानी कर लेते और क्या दस बीस रुपए की।
कहीं होटल वोटल में।
तब क्या करें, नहीं तो नहीं बिके ड्राम तो भूखा ही आना पड़े वापस।
अच्छा, कितना आप लोग जो जाते हैं कितना किलोमीटर तक जाते हैं?
ऐसे दिन भर में चलने का दस पंद्रह किलोमीटर निकल जाते हैं पैदल पैदल में।
अच्छा, बाइक से?
बाइक से फिर पचास किलोमीटर, चालीस पचास।
अच्छा, आप कहाँ से आए हैं?
हम भोपाल मध्य प्रदेश।
अच्छा, आप भोपाल से आए हैं ना।
हाँ।
तो भोपाल तो मध्य प्रदेश का राजधानी है, तो मेन टाउन में रहते हैं कि साइड एरिया में?
राजधानी। साइड एरिया में, हम जंगल एरिया में। वहाँ से भोपाल से सौ किलोमीटर है। हमारा मकान है पहाड़ एरिया में।
किस जगह है मकान आपका?
खाते गाँव कन्नौद के पास में।